है दोस्तो हमारे पास एक फोन है रेड्मी 6 प्रो इसमें नोन नेटवर का प्रॉब्लम है इस नोन नेटवर को कैसे हम सॉल्व करेंगे कैसे रीपेर करेंगे वो आपको बताएंगे आज तो सबसे पहली यह मोडल देख लेते हैं रेड्मी 6 प्रो मोडल है और आपका यहां प यहां टक सही है उसके बात हम यहां पर नीटर्वर्व सेटिंग जाके इसका सेटिंग देखेंगे कि नीटर्वर शड ले राही है नहीं इंसको में अजोड बिल करके हम दोग्सेक कर रहे हैं क्या एर्रा यहां पर एर्र तो इसको अब कैसे हम रिपेर कर रहा है इस्टेप आपको हम बताएंगे तो रहा हम मुबाइल इसका मुबाइल रेडियो देख लेंगे कि ओफ है या ओन है शेक करके आपको बता देते हैं रिपेल सीमद्वहच इस्टारहच श्यास थीससाक्ष इस्टारहच इस्टारहच टूल नमबर में दाल रखे यहां पर हम देख सकते हैं, मोबाइल रेडियो पावर जो है, यह भी आफ है मेरा, तो यह मोबाइल रेडियो पावर है, यह सौप्टर के भी होता है, हाड़वेर के भी होता है, तो सबसे पहले हम इसको हाड़वेर से रिपेर करेंगे, ठीक है, तो हाड़वेर में करना क्या आपको सबसे पहले इसका फीजिकल हम चेक करेंगे कि निट्रोक सेक्षन में कोई कॉम्पोनेंट मिसी है या कोई IC तो डैमेज तो नहीं है तो हम अभी देख पा रहा है कि आपका ये निट्रोक सेक्षन जो है कम्प्लीट पैक है ये आपका निट्वर्क सेक्षन होता है। निट्वर्क सेक्षन कुरात पैक है इसको हम अब इस सेमबल ये स्टील जो है स्टील को हटा के अब इसके अंदर जो IC होती है निट्वरक IC जो RF IC कानते है जिसको थैफन डवटियार की घाते है उसIC को भी हम चेंज करेंगे ये आपका total network section होता है network section में आपका 2G 3G पी फो होता है ये आपका WTR होता है network IC होता है तो इस ही WTR को हम change करेंगे इसका number है WTR 39 उनैटिस पैस अठ ठीक है अभी हम इसको अब change करेंगے पेस्ट लगा देना है उसके बाद इसको हीट करता है आइसी तब निकालेंगे जब आइसी आपका प्रोपर हीट हो जाएगा जब आइसी मूब करने लगे हिलने लगे तब टीजर के माध्यम से सीधा उठा लेना है करने लगे हिलने लगे हिलने लगे है कि ध सकक्कशनी बाद लेना है यूद ऐना है थोड़ा से वेट करेंगे अभी भी आईसी मूब नहीं हो रहा है जब तक मूब नहीं होगा तब तक आईसी को हम निकालेंगे नहीं जखे आईसी होई हिल चुका है अब इस आईसी को हम पूरा इस्टेट उठाएंगे जसीदा आईसी निकल चुका है अब इस आईसी के जगह पर हम दूसरा इसी लगाएंगे यह देखिए दोस्तो आईसी अब लगाने जा रहे हैं जड़ा है यह इसी हो है झाल झाल थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे वहाँ पे आएसी को हिला के देख लेंगे कि आएसी प्रोपल लगा है कि नए आए आएसी प्रोपल लग चुका है अब हम इसको चेक कर के दिखाते हैं आपको आइसी प्रोपर लग चुका है अब चलिए हम इसको छे करते हैं यह आर एफ वायर है इसको भी लगा देते हैं कि अधर से वेट करेंगे और होने वक्त तक है है एंधर काच गया है कर दो करके भी आपको दिखा देते हैं हमां के सवालों को सुनने के लिए